Hello everyone, welcome to MM academy. मैं हूं Shashank Lakhera और ये जो है general awareness 12000+ MCQs का सेट 3 है, जिसके हम, जिसमें हम हिस्टोरिकल सोर्सेज के बारे में जो है यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो जो भी वीडियो आएगा उसके टॉपिक्स जो है वो यहाँ पे लिखे रहेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। और ये सेट 3 है। और आप इस कोर्स को कहाँ अवेल कर सकते हो, तो आप जो है इस कोर्स को MM academy ऐप पे अवेल कर सकते हो। आपको क्या करना है, MM academy ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। और इसके पहले अगर आपने सेट 1 और सेट 2 नहीं देखा है तो आप उसको भी देख लो। और बहुत सारे वीडियोस जो हैं यूट्यूब पे भी आएंगे, एक पूरी सीरीज जो है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की जो है आपको यूट्यूब में देखने को मिलेगी। इसके अलावा और भी जो वीडियोस हैं वो आप ऐप पे जो है अवेल कर सकते हो। इसके अलावा वेबसाइट भी जो है Visit कर सकते हो। और डिस्क्रिप्शन जो है वो वेबसाइट की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और भी जो लिंक्स है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। और अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हो तो आप मुझको फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो और यहाँ पे आप मुझसे अपने डाउट पूछ सकते हो। और इस टेलीग्राम चैनल को यहाँ पे ज्वाइन कर लो, जिसमें जो है क्विज जो है आपको देखने को मिलेगा। तो जो आप यहाँ पे पढ़ रहे हो वही क्विज जो है आपको वहां पे देखने को मिलेगा। नाउ नेक्स्ट हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the Brahmi script was first deciphered by letters inscribed on. तो ब्राह्मी लिपि को सबसे पहले, अ, सबसे पहले अंकित अक्षरों में समझा गया किसके द्वारा? तो बेसिकली यहाँ पे किस चीज़ से हमने जो है इस स्क्रिप्ट को समझा है कि ये जो है किस, मतलब किस तरीके की स्क्रिप्ट लिखी हुई है। तो ये सील पे थी, पिलर्स पे थी, कॉइन्स पे थी या स्टोन जो टैबलेट्स हैं उस पे ये रही है। तो बेसिकली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो है ना स्टोन टैबलेट्स, मतलब जो पत्थर पे लिखा हुआ है उससे हमने जो है ब्राह्मी स्क्रिप्ट का पता लगाया है। तो ये बेसिकली एंशिएंट इंडिया में जो है ब्राह्मी स्क्रिप्ट को यूज किया जाता था थर्ड सेंचुरी से लेके सिक्स सेंचुरी एडी तक। और इस स्क्रिप्ट को डेसिफर्ड किया था किसने? प्रिंसेप ने। ठीक है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। मतलब इस स्क्रिप्ट का जो पता लगाया था वो किसने लगाया था? तो प्रिंसेप ने यहाँ पे लगा हुआ, लगाया हुआ था। और ये फाउंडिंग एडिटर रहे हैं किसके? एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल। तो एक पेपर आता था, जनरल था ये, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल 1837 में। तो उस समय जो है इसको यहाँ पे, ए, मतलब इन ये जो है इसके फाउंडिंग एडिटर भी रहे हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। और आपको पता है ब्राह्मी स्क्रिप्ट किस तरीके से लिखी जाती है, तो ये सेंटर है और ये लेफ्ट टू राइट। तो इस तरीके से जो है हम यहाँ पे लिखते हैं, जिस तरीके से अभी आप पढ़ रहे हैं ऐसा ये, तो इसी तरीके से जो है आपको ब्राह्मी स्क्रिप्ट देखने को मिलेगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो first scholar who read Ashokan edicts, तो अशोक के एडिक्ट्स को, मतलब जो रॉक एडिक्ट्स हैं उनको यहाँ पे, अ, रीड करने वाला पहला स्कॉलर कौन था? तो ऑप्शन है Berner, Robert Sable, James Prinsep और, अ, कॉर्डिगोटेन। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो इंस्क्रिप्शन है ना, ठीक है, ये जो इंस्क्रिप्शन है आपको सेंट्रल और वेस्टर्न पार्ट जो है इंडिया के वहां पे ये आपको देखने को मिलेंगे। और इसको सबसे पहले जो एडिक्ट्स है जिन्होंने पढ़े थे वो थे कौन थे, ये जेम्स प्रिंसेप। तो जेम्स प्रिंसेप जो है यहाँ पे सही आंसर है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये कुछ इस तरीके के इंस्क्रिप्शन आपको देखने को मिलेंगे। आप लैंग्वेज देख रहे हो, ठीक है, तो इस तरीके के इंस्क्रिप्शन जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ये लैंग्वेज जो है उन इंस्क्रिप्शन पे लिखी हुई है। तो ये इंस्क्रिप्शन जो है हमको कहाँ मिलते हैं, मेनली सेंट्रल पार्ट में, और जो ईस्टर्न पार्ट है इंडिया का, मतलब ये इंडिया है तो ये सेंट्रल पार्ट और जो ईस्टर्न पार्ट है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है, तो यहाँ पे जो है हमको काफी जो है एडिक्ट जो है मिले हुए हैं। और इनको मगधी जो प्राकृतिक जो लैंग्वेज है, ब्राह्मी स्क्रिप्ट है, उस पर ये लिखा गया है। और जो प्राकृतिक है ये खरोष्टी स्क्रिप्ट, ग्रीक और एरामिक जो है इन सब में नॉर्थ वेस्ट में भी यहाँ पे यूज की जाती है। और खरोष्टी स्क्रिप्ट के बारे में मैंने आपको बताया था, इस स्क्रिप्ट को जो है यहाँ से किस तरीके से लिखा जाता है, तो इसको जो है राइट टू लेफ्ट लिखा जाता है, जिस तरीके से उर्दू यहाँ पे लिखी जाती है। तो ये जो एडिक्ट्स हैं इनको डिसिफर्ड किया था किसने, ब्रिटिश जो आर्कियोलॉजिस्ट और हिस्टोरियन थे जेम्स प्रिंसेप ने। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो Devanagari script was written from, तो देवनागरी स्क्रिप्ट को कहां से लिखा जाता है, मतलब लेफ्ट टू राइट लिखा जाता है, राइट टू लेफ्ट लिखा जाता है, टॉप टू बॉटम लिखा जाता है या बॉटम टू टॉप लिखा जाता है। तो देवनागरी लिपि कहां से लिखी गई है, बाएं से दाएं या दाएं से बाएं, नीचे से ऊपर या नीचे से शीर्ष, मतलब ऊपर से नीचे। तो अगर आप इस पे देखोगे तो देवनागरी स्क्रिप्ट और ब्राह्मी स्क्रिप्ट जो है दोनों एक ही है, ठीक है, मतलब सेम फॉर्मेट पे लिखी जाती हैं। तो अगर आप देखोगे तो इस तरीके से अगर हम देखें तो ये सेंटर है, ये लेफ्ट है और ये राइट है। तो ब्राह्मी स्क्रिप्ट कैसे लिखी जाती है, तो लेफ्ट टू राइट, तो इस तरीके से यहाँ पे जो है इसको लिखा जाता है। एज सेम अगर आप देखोगे तो जो देवनागरी स्क्रिप्ट है उसको भी लेफ्ट टू राइट ही लिखा जाता है। तो सही आंसर होगा left to right, option A जो है सही आंसर है। इसको नागरी स्क्रिप्ट भी कहा जाता है, तो ये भी आ सकता है कि नागरी स्क्रिप्ट जो है किसको कहा जाता है, तो नागरी स्क्रिप्ट जो है देवनागरी, देवनागरी जो स्क्रिप्ट है उसको नागरी स्क्रिप्ट भी कहा जाता है। और इसमें जो है संस्कृत, प्राकृत, हिंदी और मराठी, नेपाली लैंग्वेज जो है इन सबको जो है यहाँ पे यूज किया जाता है, मतलब इन सब लैंग्वेज जो है लिखा जाता है। और बेसिकली इसका डेवलपमेंट कहाँ हुआ है अगर हम बात करें देवनागरी स्क्रिप्ट का, तो, तो इसको नॉर्थ इंडिया जो है ना उसमें जो है इसको यहाँ पे डेवलप किया गया है। तो जिसको गुप्तास का जो समय रहा है, मॉन्यूमेंटल स्क्रिप्ट रही है, ठीक है, जिनको गुप्तास का जब एम्पायर रहा है तो उस समय भी जो है इसको यहाँ पे काफी डेवलपमेंट हमको देखने को मिला है। मेनली ये नॉर्थ इंडिया में जो है यहाँ पे डेवलप हुई है। तो आप देखोगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंस भी देखने को मिलेगा। तो खरोस्ती स्क्रिप्ट हो गया एक तो, ठीक है, इसके बाद यहाँ पे देवनागरी हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पे एक स्क्रिप्ट हमने और पढ़ ली है, वो कौन सी, ब्राह्मी। तो ये जो है यहाँ पे ये लेफ्ट टू राइट लिखी जाती है, देवनागरी और ब्राह्मी, लेकिन खरोष्टी जो स्क्रिप्ट है वो राइट टू लेफ्ट लिखी जाती है। तो ये जो है मेनली यहाँ पे डिफरेंस है और ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें the study and analysis of coin is known as, तो स्टडी और एनालिसिस होता है जो कॉइन्स का, उसे हम क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है एपिग्राफी, कॉइनोलॉजी, न्यूमिस्मेटिक्स और एथनोग्राफी। तो इसका जो सही आंसर है वो है न्यूमिस्मेटिक्स। तो न्यूमिस्मेटिक्स जो है इसको कॉइन्स की स्टडी के लिए जो है यहाँ पे यूज किया जाता है। तो स्टडी ऑफ कॉइन्स और other currency units is usually associated with collection of rare kind, तो इसे जो है न्यूमिस, न्यूमिस्मेटिक्स कहा जाता है। जो लोग यहाँ पे कॉइन्स को इकट्ठा करते हैं, करेंसी को पढ़ते हैं, कॉइन्स को यहाँ पे इकट्ठा करते हैं, इसको जो है न्यूमिस्टिक एक स्टडी जो है कहा जाता है। और इसमें क्या होता है, न्यूमिस्टिक जो है बेसिकली न्यूमिस्मेटिक्स, इसमें जो है फिजिकल प्रॉपर्टीज जो है उसको यहाँ पे स्टडी की जाती है। इसके अलावा जो प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी है उसको यहाँ पे स्टडी किया जाता है। हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट जो है, जो करेंसी के स्पेसिमेन रहे हैं, ठीक है, तो उसको जो है यहाँ पे, इसको जो है यहाँ पे स्टडी की जाती है। मतलब करेंसी की हिस्ट्री किस तरीके से रही है, जिस तरीके से आपको कॉइन की हिस्ट्री देखने को यहाँ पे मिलेगी, तो वैसे ही जो है यहाँ पे आ, आ, ये जो है न्यू न्यूमिस्मेटिक्स आपको देखने को मिलेगा, जिसे हम स्टडी ऑफ कॉइन्स जो है कहते हैं। तो जो न्यूमिस्मेटिक्स जो है ये इसका सही आंसर है। नाउ नेक्स्ट अगर हम बात करें which of the following Veda deal with the performance of rituals, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कौन सा वेद जो है अनुष्ठानों के प्रदर्शन से संबंधित है। तो परफॉर्मेंस ऑफ रिचुअल्स मतलब जहाँ पे रिचुअल्स जो है परफॉर्म किए जाते थे, तो उसके बारे में हमको यहाँ पे बताता है। तो बेसिकली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यजुर्वेद जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वेद है और ये स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे गाइड करता है कि राइट वे क्या है कि आपको रिलीजियस जो सेरेमनी है उसको आपको किस तरीके से यहाँ पे परफॉर्म करना है। फॉर एग्जांपल आप शादी कर रहे हो तो आपको किस तरीके से यहाँ पे परफॉर्म करना है उस रिचुअल्स को, बिल्कुल राइट वे किस तरीके से है, तो स्टेप बाय स्टेप जो है यहाँ पे आपको गाइड करेगा। इसके अलावा जो इसके रिचुअल्स हैं उनके बारे में भी यहाँ पे बताएगा, ठीक है। तो यजुष का मीनिंग क्या होता है यहाँ पे, प्रोज मंत्र, और वेदा का मीनिंग होता है नॉलेज। तो यजुर्वेद आपको यहाँ पे यजुष से क्या हो गया, यहाँ पे हमको मिल रहे हैं इससे मंत्र। तो स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से यहाँ पे मंत्र पढ़े जाएंगे तो उस पे जो है यहाँ पे जो है आपको बताएगा कि किस तरीके से आपको रिचुअल्स को जो है यहाँ पे परफॉर्म करना है। तो यजुर्वेद जो है ये वेदा है जिसमें हमको प्रोज मंत्र देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यजुर्वेद क्या है, धार्मिक समारोह और पवित्र अनुष्ठानों को करने का सही तरीके के बारे में जो है यहाँ पे एक स्टेप बाय स्टेप जो है हमको मार्गदर्शन यहाँ पे देता है। वहीं अगर हम बात करें तो ऋग्वेद, तो ऋग्वेद सबसे ओल्डेस्ट है, ठीक है, जो सबसे पहले जो है यहाँ पे इसको जो है कंपाइल्ड किया गया था इस वेदा को, तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो नेक्स्ट अगर हम बात करूँ तो punch mark coin first issued by whom, तो पंच मार्क्ड कॉइन जो है सबसे पहले किस डायनेस्टी ने इशू किए थे, मतलब किस जगह यहाँ पे इशू किए गए थे, तो ये आपको बताना है। तो बेसिकली छिद्रित जो निशान वाले सिक्के हैं ये जो है सबसे पहले यहाँ पे मगध जो था मगध में जो है पंच मार्क्ड कॉइन को जो है यहाँ पे इनिशिएट किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मगध डायनेस्टी जो है एक बेसिकली ये उस समय एक जनपद हुआ करता था, तो ये जो कॉइन्स हैं सबसे पहले यहीं पे जो है इशू किए गए थे। तो according to Radha Krishna uniformly bore five symbol, तो इसमें पांच सिंबल जो है आपको यहाँ पे देखने को ऐसे मिलेंगे और ये आप कॉइन यहाँ पे देख सकते हो। तो ये जो पंच मार्क्ड कॉइन है ये पहला इशू कहाँ किया गया था, तो मगध में जो है यहाँ पे किया गया था। नाउ नेक्स्ट अगर हम बात करें, in which of the following Vedas Sabha Samiti are called two daughters of Prajapati. तो सभा समिति जो है इसको दो डॉटर जो है कहा जाता है प्रजापति की। ये किस वेद में यहाँ पे बताया गया है? तो ऑप्शन है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो वैदिक पीरियड के समय अगर आप देखोगे तो सभा का मतलब क्या होता है? सभा का मतलब जो एल्डर्स होते हैं ना, तो विलेज के जो एल्डर्स हुआ करते हैं तो वो यहाँ पे अपनी जो है एक सभा बना लेते हैं, एक बॉडी जो है उनकी यहाँ पे होती है। उसके बाद समिति की अगर हम बात करें तो समिति क्या होती है? तो एक जनरल असेंबली होती है जिसमें सभी लोग जो है यहाँ पे आते हैं और कम्युनिटी के जो है पार्टिसिपेट करते हैं। तो अगर आप ये चीज़ देखोगे कि सभा और समिति ये कहाँ बताया गया है कि ये दो डॉटर हैं प्रजापति की, तो ये जो है अथर्ववेद में बताया गया है। तो सही आंसर होगा यहाँ पे अथर्ववेद, ठीक है। तो अथर्ववेद में जो है इस चीज़ को यहाँ पे बताया गया है। और ये ध्यान रखना सभा क्या होता है, सभा में सिर्फ एल्डर्स पीपल होते हैं, ठीक है। तो सभा में यहाँ पे जो है एल्डर्स पीपल होते हैं, तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो सभा में एल्डर्स पीपल होते हैं और समिति में किस तरीके के लोग होते हैं, समिति में सभी लोग जो है आ सकते हैं, ऑल कम्युनिटी के जो पीपल हैं वो यहाँ पे आ सकते हैं, मतलब सभी लोग यहाँ पे आ सकते हैं समिति में। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। नाउ नेक्स्ट अगर हम बात करें Ayurveda that is science of life appeared first in. तो आयुर्वेदा साइंस ऑफ लाइफ है, मतलब जीवन का विज्ञान है आयुर्वेदा, ये सबसे पहले कहाँ बताया गया? तो बेसिकली ये अगर आप देखोगे तो ये जो है कहाँ बताया गया है, तो ये बताया गया है सामवेद में, ठीक है। तो ये चीज़ कहाँ बताई गई है, तो ये सामवेद में जो है यहाँ पे सबसे पहले बताई गई। तो आयुर्वेदा का मतलब क्या होता है, साइंस ऑफ लाइफ, ठीक है। आयुष का मतलब होता है यहाँ पे लाइफ और वेदा का मतलब होता है नॉलेज और साइंस। तो ये सबसे पहले अपीयर्ड है कहाँ पे, सामवेद में। तो आयुर्वेद का अनुवाद जो है जीवन का विज्ञान यहाँ पे कहा जाता है। कई बार आपसे ये पूछ लिया जा सकता है कि आयुर्वेदा जो है उसका मीनिंग क्या है, ठीक है, तो साइंस ऑफ लाइफ। तो ये चीज़ जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। और नेक्स्ट अगर हम बात करें which of the following Vedas contains an account of magical charms and spells. तो इनमें से कौन सा वेदास जो है जिसमें हमको मैजिकल चार्म्स और स्पेल्स जो है देखने को मिलते हैं, मतलब वेद में निम्नलिखित में से किस वेद में जादुई आकर्षण और मंत्रों का जो विवरण है वो हमको देखने को यहाँ पे मिलता है। तो ऑप्शन है ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। तो अथर्ववेद जो है इसमें आपको बुक मिलेगी, ये जो बुक है इसमें मैजिकल फॉर्मूलाज जो है बताए गए हैं। It contains charms spells to ward off evil and disease. तो डिसीज को और एविल को किस तरीके से यहाँ पे जो है हमको दूर करना है, ठीक है, कोई भी बुराई है उसको कैसे दूर करना है, बीमारी को कैसे दूर करना है, और इसको जो है मंत्र जो है यहाँ पे शामिल किए गए हैं। तो ये आपको अथर्ववेद में देखने को यहाँ पे मिलेगा। नाउ नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ट्राई, ट्राई ये क्या है? तो ट्राई आपको समझ में आ रहा होगा कि ट्राई मतलब तीन चीज़ों से मिलकर बना होगा, ठीक है। तो three gods in Hindu pantheon, three seasons, धर्म संघ और बुद्धा और थ्री वेदा। तो सही आंसर होगा इसका तीन वेद, मतलब थ्री वेदास जो है उनको ट्राई कहा जाता है। और इनमें तीन वेद कौन कौन से आते हैं? तो ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इनको जो है ट्राई विद्या कहा जाता है, थ्री फोल्ड नॉलेज कहा जाता है। और जो चौथा अगर आप देखोगे, चौथा कौन सा हो गया? अथर्ववेद। तो उसमें हमको कलेक्शन ऑफ जो है आर्म्स, मैजिक, स्पेल्स जो है इंडिकेशन देखने को मिलता है, ये सब अथर्ववेद में, जो नॉलेज ऑफ फर्स्ट प्रीस्ट जो है कहा, नॉलेज ऑफ फायर प्रीस्ट यहाँ पे कहा जाता है। तो तीन वेद में ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद जो है यहाँ पे आते हैं, जिनको हम ट्राई विद्या कहा कहते हैं, मतलब ट्राई विद्या भी इनको कहा जाता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये ट्राई और ये विद्या, ठीक है। तो थ्री फोल्ड नॉलेज किसको कहा जाता है? तो उसमें ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद यहाँ पे आते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें who was the first law maker, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहला लॉ मेकर कौन रहा, मतलब सबसे पहले किसने यहाँ पे जो लीगल टेक्स्ट है वो यहाँ पे लेके आया और कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बताया, मतलब उस समय का जो है कुछ लॉ यहाँ पे, कुछ नियम यहाँ पे बताए गए थे। तो ऑप्शन है मनु, चाणक्य, चंद्रगुप्त और सेल्सस। तो इसमें जो मनु स्मृति है ना, इसको माना जाता है कि ये पहला एंशिएंट लीगल टेक्स्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का, और इसको डेवलप किया था मनु ने, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। और अगर टेक्स्ट की बात करूँ कि पहला टेक्स्ट ऐसा कौन सा है जो यहाँ पे लीगल लीगल टेक्स्ट और कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में हमको बताता है, तो वो है मनुस्मृति, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि मनु मनुस्मृति जो है बिलीव किया जाता है कि ये पहला एंशिएंट लीगल टेक्स्ट है और कॉन्स्टिट्यूशन है जो हमको, जो हिंदुइज्म में धर्मशास्त्र हैं उनमें से ये एक है, और यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन और जो नियम है उसके बारे में हमको बताता है, मतलब प्राचीन जो कानूनी पाठ और संविधान है इसको यहाँ पे जो है माना जाता है मनुस्मृति को। नाउ नेक्स्ट अगर हम बात करें उपनिषद आर बुक ऑन, तो उपनिषद जो है किसके बारे में यहाँ पे लिखे गए हैं, किसके बारे में हमको जानकारी यहाँ पे देते हैं। तो ऑप्शन है रिलीजन, योगा, लॉ, फिलोसॉफी। तो देखो उपनिषद में जो है यहाँ पे फिलोसॉफी बताई गई है, ठीक है, तो फिलोसॉफी जो है बताई गई है और बहुत सारे जो उपनिषद हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो उपनिषद क्या है, लेट वैदिक संस्कृत टेक्स्ट हैं हिंदू फिलोसॉफी के, जिसमें जो है हिंदुइज्म का फाउंडेशन यहाँ पे बताया गया। तो हिंदुइज्म का फाउंडेशन किस तरीके से हुआ है वो सब यहाँ पे उपनिषद में बताया गया है, और ये मोस्ट रिसेंट पार्ट है वेदास के, ठीक है, ओल्डेस्ट स्क्रिप्चर जो है हिंदुइज्म के, और ये मेडिटेशन से यहाँ पे डील करते हैं, फिलोसफी से यहाँ पे डील करते हैं, और जो ऑन्टोलॉजिकल जो नॉलेज है उसके बारे में जो है यहाँ पे बताते हैं, ठीक है। तो ये आपको जो है ध्यान रखना है। उपनिषद किससे डील करते हैं, तो फिलोसफी के बारे में यहाँ पे बताते हैं।
नेक्स्ट अगर हम बात करें from where the word Satyameva Jayate taken, Satyameva Jayate जो है ये वर्ड कहाँ से लिया गया है? तो मनुस्मृति, भगवत गीता, ऋग्वेद और मुंडको उपनिषद। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो वर्ड है सत्यमेव जयते ये उपनिषद से लिया गया है और उस उपनिषद का नाम है मुंडको उपनिषद, ठीक है। तो मुंडको उपनिषद से जो है इसको यहाँ पे लिया गया। ये चीज़ ध्यान रखना, ये IAS में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है, UPSC में ये क्वेश्चन आया था। तो सत्यमेव जयते जो है इसको ट्रुथ अलोन ट्रायम्फ्स कहा जाता है। ये बेसिकली एक पार्ट है मंत्र का, हिंदू स्कल्पचर जो मुंडका उपनिषद में आपको देखने को मिलेगा। जब भारत यहाँ पे आज़ाद हुआ तो इसको जो है नेशनल मोटो के रूप में यहाँ पे 26 जनवरी 1950 को यहाँ पे अडॉप्ट किया गया, जब यहाँ पे हमारे भारत का संविधान जो है लागू हुआ। हमारे संविधान का कुछ पार्ट जो है 26 जनवरी 1950 को यहाँ पे लागू हो गया था। उसके बाद जो है धीरे धीरे संविधान को यहाँ पे इंप्लीमेंट किया गया। तो सत्यमेव जयते भारत सरकार ने कब इसको इंप्लीमेंट किया? तो 26 जनवरी 1950 को। तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ से ये भी तैयार हो गया, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो मनुस्मृति मेनली डील्स विद, तो मनुस्मृति जो है यहाँ पे किस चीज़ के बारे में बताता है? तो अभी जिस तरीके से हमने बात करी तो ये लॉज के बारे में यहाँ पे बताएगा, ठीक है। तो मनुस्मृति जो है ये बिलीव किया जाता है कि फर्स्ट एंशिएंट लीगल टेक्स्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन है, जिसमें जितने भी आपको हिंदुइज्म धर्मशास्त्र देखने को मिलेंगे उनमें से ये सबसे ऊपर है और सबसे पहला जो है यहाँ पे जो लीगल टेक्स्ट और कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में यहाँ पे जो है बताया गया है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें in which language was the Shrimad Bhagavad Gita was originally written, तो किस भाषा में श्रीमद् भगवत गीता को जो है यहाँ पे लिखा गया है? अब ये आप सोचोगे हो सकता है पाली है, हिंदी है, उर्दू है, संस्कृत है। देखो बेसिकली ये जो है ना संस्कृत लैंग्वेज में ही लिखी गई, ठीक है। तो सबसे जो आंसर होगा वो है संस्कृत। तो भगवत गीता एक पोयम है जिसको संस्कृत भाषा में यहाँ पे लिखा गया है। इसमें करीब 700 वर्सेस हमको देखने को मिलते हैं, ठीक है। और इसमें हमको श्लोक देखने को मिलते हैं और इसमें टोटल कितने चैप्टर हैं? तो इसमें टोटल 18 चैप्टर हैं। तो भगवत गीता में कितने चैप्टर हैं? तो यहाँ पे 18 चैप्टर है। वहीं अगर मैं बात करूं कि जो पुराण्स हैं वो कितने हैं, तो पुराण्स भी 18 हैं। तो ये जो है एक चीज़ और आप याद रख सकते हो, जैसे ही अगर आपसे श्रीमद् भगवत गीता के बारे में क्वेश्चन पूछा तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें 18 चैप्टर हैं, और वहीं 18 से आपको ये भी याद आ जाना चाहिए कि पुराण भी कितने हैं, तो पुराण भी तो 18 ही हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका यहाँ से भी तैयार हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो originally Mahabharata was known as, तो महाभारत को किस नाम से यहाँ पे जाना चाहिए? दो जाना जाता है। सबसे ज़्यादा श्लोक आपको महाभारत में ही देखने को मिलेंगे, करीब 1 लाख के लगभग जो है यहाँ पे श्लोक है, ठीक है। और ओरिजिनली महाभारत को किस नाम से यहाँ पे जाना जाता है? तो इसको जो है बेसिकली ऑप्शन है बृहत कथा, ब्राह्मण्स और बृहत संहिता और जय संहिता। तो इसको जय संहिता के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो महाभारत इसको ओरिजिनली जो वर्जन है इसको जय संहिता के नाम से यहाँ पे जाना जाता है। और इसको किसने लिखा है? तो इसको लॉर्ड गणेश ने लिखा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये IAS में पूछा जा चुका है, ठीक है, कि जो महाभारत है वो किसने लिखी थी? कई लोग ये सोचते हैं कि महर्षि वेद व्यास ने लिखी थी। महर्षि वेद व्यास ने सिर्फ नरेट की थी, बोली थी, लेकिन लिखी जो है लॉर्ड गणेश जी ने थी। तो ये जो है बेसिकली इसको विजय और जो भारत जो फाइनली जो है इन दोनों से मिलके ये बनता है महाभारत, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो रामायण कंसीडर्ड ओल्डेस्ट एपिक आदि काव्य वॉज रिटन बाय। तो रामायण जो है एक सबसे पुराना ओल्डेस्ट एपिक है और इसको किसके द्वारा लिखा गया है? तो ऑप्शन है वाल्मीकि, वेद व्यास, गणेश और आचार्य वशिष्ठ। तो इसको जो है लिखा है वाल्मीकि जी ने, ठीक है। तो इसको लिखा है वाल्मीकि जी ने, लेकिन अगर हम बात करें महाभारत की तो महाभारत लिखी है लॉर्ड गणेश ने और इनको नरेट किसने किया है? तो नरेट किया था वेद व्यास ने। तो महर्षि जो वेद व्यास है उन्होंने यहाँ पे नरेट किया हुआ है। तो many version of Ramayana have been written in Valmiki first compose his epic, this epic, and since over 300 original Ramayana have been compose in Sanskrit. तो आपको कई जगह जो है अलग-अलग रामायण आपको देखने को मिलेगी, मतलब है वही चीज़ लेकिन थोड़ा थोड़ा सा चेंजेस आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगे। तो उनकी रीजनल लैंग्वेज में जो है इसको बहुत सारी, मतलब रीजनल लैंग्वेज में भी रामायण यहाँ पे लिखी गई। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नंबर ऑफ पुराना इस, तो नंबर ऑफ पुराण कितने पुराण हैं, तो यहाँ पे अगर आप देखो तो ये 18 पुराण आपको देखने को मिलेंगे। तो ट्रेडिशनली 18 पुराण है और उससे भी ज़्यादा हैं, लेकिन कंसिडर 18 ही किए जाते हैं। तो यहाँ पे सेवरल डिफरेंट लिस्ट जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी और 18 से ज़्यादा भी आपको पुराण देखने को मिलेंगे। तो अर्लीस्ट पुराण जो है ये इसको 350 से लेके 750 जो एरा है उसमें जो है यहाँ पे इसको कंपोज किया गया है। तो ब्राह्मणा, देवी, कुर्मा, ठीक है, मार्कंडेया, मत्स्य पुराण, वामना पुराण, वराह पुराण, शिव पुराण, विष्णु पुराण, तो ये सब जो पुराण है यहाँ पे 18 पुराण टोटल जो है हमको देखने को यहाँ पे मिलते हैं। तो ये जो है करेक्ट आंसर है और ये 18 है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर जो है यहाँ पे 18 है। नेक्स्ट अगर हम बात करें which of the following was the earliest holy book of Jain, तो जैन की सबसे अर्लीस्ट होली बुक यहाँ पे कौन सी है? तो ऑप्शन है 12 अंगास, 12 उप-, उपंगास, 14 पूर्वास और 14 उप-, उपपूर्वा। तो 14 पूर्वा जो है ये बेसिकली यहाँ पे जो है करेक्ट आंसर है। तो 14 पूर्वा जो है इसको ट्रांसलेट किया गया है एंशिएंट और पीरियड नॉलेज पे, ठीक है। और ये जो है सबसे पुरानी जो है बुक है जैन, इस जैन जैनों की होली बुक है ये, जो हमको यहाँ पे तीर्थंकारा जो है जैनिज्म की उसके बारे में यहाँ पे बताती है, ठीक है। तो ये आपको जो है ध्यान रखनी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें which of the following Buddhist text contain the rule of monastic life, तो मोनेस्टिक लाइफ जो है बौद्ध जीवन, बौद्ध ग्रंथ, तो इसके बारे में जो जीवन का नियम है वो कौन सा बुद्धिस्ट टेक्स्ट जो है हमको यहाँ पे बताता है? तो ऑप्शन है दिगानिया विनय पिटका, अभिधम्म पिटका और विवाह शास्त्र। तो जो त्रिपिटका है उसमें आपको तीन जो ये पिटका है, ये पिटक जो है वो आपको देखने को मिलेंगे, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, ठीक है।
और तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो विनय पिटक जो है ये हमको बास्केट ऑफ डिसिप्लिन बताता है, मतलब ये ओल्डेस्ट और स्मॉलेस्ट है तीन सेक्शन जो है बुद्धिस्ट, अ, त्रिपिटका के, ठीक है, उनमें से ये एक है। और ये बेसिकली हमको मोनेस्टिक लाइफ जो है ये यहाँ पे बताता है और डेली अफेयर जो है मॉन्क्स के उसके बारे में हमको बताता है कि उनकी दि-, दिन की ज़िंदगी कैसी होगी, मोनेस्टिक लाइफ यहाँ पे किस तरीके की होती है और जो रूल्स हैं, ठीक है, वो किस तरीके के हमको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, प्रॉपर रूल्स किस तरीके से यहाँ पे फॉलो करने हैं, तो ये हमको विनय पिटक में देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, in which of the in which one of the following languages was the earliest Jain literature compiled. तो अर्लीएस्ट जैन लिटरेचर जो है किस भाषा में यहाँ पे कंपाइल्ड किया गया था, तो भाषा बताना है यहाँ पे, ठीक है। तो अर्धमगधी, पाली, प्राकृत और संस्कृत। तो निम्नलिखित में से किस भाषा में सबसे पहले जैन साहित्य एवं जैन साहित्य का संकलन किया गया था? तो ओल्डेस्ट सर्वाइविंग मटेरियल जो है ये बेसिकली अर्धमगधी जो है इसमें आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ओल्डेस्ट सर्वाइविंग मटेरियल जो है ये बेसिकली हमको जैन अगमास का देखने को मिलता है और ये इसको अर्धमगधी भाषा में जो है यहाँ पे लिखा गया है। लेकिन बाद में इसमें जो है प्राकृतिक लैंग्वेज हमको देखने को मिलती है, मतलब मिडिल इंडो आर्यन जो लैंग्वेज है ये भी हमको देखने को मिलती है। इसके बाद फिर यहाँ पे दूसरी भाषाओं में भी यहाँ पे वर्क हुआ है, जैसे संस्कृत और महाराष्ट्र, ठीक है। तो महाराष्ट्री भाषा में भी जो है यहाँ पे लिखे गए हैं टेक्स्ट। सबसे पहले यहाँ पे अर्धमगधी में जो है यहाँ पे लिखे गए हैं, तो ये जो है यहाँ पे सही आंसर है। तो ये था वीडियो सेट थ्री, ठीक है। तो सेट थ्री में जो है बहुत सारे क्वेश्चन हमने देखे, एक इसका एक पार्ट और आएगा सेट फोर, इसके बाद जो है हम हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है यहाँ पे शुरू करने वाले हैं, जिसमें मैं इन डिटेल जो है यहाँ पे डिस्कस करूंगा। ये तो थोड़ा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, लेकिन जब यहाँ पे, अ, जो हड़प्पन और इंडस वैली सिविलाइजेशन है हम वो पढ़ेंगे तो उसके जो है बिल्कुल डिटेल से हम जो है यहाँ पे क्वेश्चन करने वाले हैं। तो इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।